नमस्कार, आप देख रहे हैं SPN9news और आपके साथ मैं हूं क्रांति सिंह। न्यूज़ रूम में इस वक्त मौजूद और यहां पर तमाम लोग हमारे साथ मौजूद हैं। इन सबसे सवाल लेंगे और जानेंगे कि आखिरकार जो है 2024 के चुनाव से पहले या फिर यूँ कह लीजिए जो तमाम राज्यों में इस वक्त चुनाव है, जहां पर महिलाओं का दबदबा जो है वो सबसे ज़्यादा है, उस जगह पर भाजपाइयों की आखिरकार हार होती हुई क्यों नजर आ रही है और जिसकी सबसे अहम जड़ जो है वो smriti irani को क्यों माना जा रहा है। तो इसी सवाल को लेकर के अबरार हमारे साथ मौजूद है। अबरार से जो है इस सवाल का जवाब जान लेंगे। अबरार, जिस तरीके से हम देख रहे हैं कि 2024 का भी चुनाव नज़दीक है और बाकी राज्यों में भी चुनाव नज़दीक है, उन सब जगहों पर जो है भाजपा को महिलाओं से डर लग रहा है, ऐसा क्यों लग रहा है?
देखिए, दरअसल जिस तरीके से बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ जैसे नारों के साथ बीजेपी सत्ता में आई थी और जाहिर सी बात है कि अभी एनसीआरबी का अगर आप डेटा देखें तो लगातार महिलाओं के साथ अत्याचार बढ़ा है और इस वजह से कहीं ना कहीं विपक्ष ने कई बार जो है ज़ोरदार तरीके से इन तमाम बातों को संसद में भी उठाया और साथ ही सड़कों पर भी उतर करके जो है इन तमाम बातों को लेकर जनता के बीच एक जागरूकता पैदा करने की कोशिश की। तो जाहिर सी बात है कि बीजेपी ने उसे ईमानदारी के साथ काम नहीं किया, महिलाओं के लिए जो उत्थान के लिए काम करना चाहिए था, क्योंकि उन्हीं सब वादों के साथ 2014 में जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी मंचों से भाषण दिया करते तो ये ख़ास मुद्दे थे जो उनकी ज़बान पर रहा करते थे, लेकिन उन मुद्दों पर ही वो पूरे तरीके से जो है पिछड़ते नजर आ रहे हैं। तो जाहिर सी बात है कि आने वाले 2024 लोकसभा चुनाव में इन मुद्दों पर जनता भी घिरने की कोशिश ज़रूर करेगी।
ठीक है अबरार, एक सवाल और है कि महिलाओं का मुद्दा उठ रहा है तो महिलाओं के संरक्षण के लिए उन्होंने smriti irani को आगे किया था और जहां तक हमने देखा था कि वो जब भी प्रदर्शन में उतरती थी तो हमेशा महिलाओं को लेकर के चर्चा करती थी और कहती थी कि महिलाओं के सम्मान के लिए मैं लड़ लूँगी और यहाँ पर सबसे लड़ाई करके भी मैं आप लोगों के हित के लिए काम करूँगी। यहाँ पर महिलाओं का जो गुस्सा है वो भाजपाइयों से ज़्यादा smriti irani को लेकर के है, तो क्या लग रहा है smriti irani ही वो जड़ है जो भाजपाइयों को खत्म कर रही है?
देखिए, दरअसल smriti irani जिस तरीके से विपक्ष में रहते हुए इन तमाम मुद्दों को लेकर के प्रखरता से बात रखा करती थी, वो अब सारी चीज़ें ख़त्म हो गई। हालांकि सत्ता में जब आप रहते हैं तो आपके पास ज़्यादा काम करने का मौका होता है, लेकिन इस समय आप देखिए कि लगातार smriti irani कहीं ना कहीं चुप्पी साध रखी है और कई मामलों में वो बोलती हुई नज़र नहीं आती है। तो जाहिर सी बात है कि जो बीजेपी के वो कोर वोटर्स हैं जिन्होंने वोट किया 2014-2019 में, वो अब ये सवाल ज़रूर पूछेंगे कि smriti irani के किए गए उन तमाम वादों का क्या हुआ जो वो रोड पर निकल करके प्रदर्शन कर जताती थी, दिखाती थी कि महिलाओं के सबसे बड़ी हितैषी वही है। तो अब कहीं ना कहीं इसका जवाब जनता मांग रही है। 2024 में ये तमाम मुद्दे काफ़ी हावी रहने वाले हैं।
ठीक है, धन्यवाद अबरार। देखिए, यहाँ पर सही बात है कि जाहिर सी बात है कि महिलाओं का जो मान सम्मान जो पार्टी करती रही है उन्हीं के खेमे में जो है वोट बैंक जो है बढ़ते हुए नजर आए हैं, लेकिन इस वोट बैंक में कमी जो है भाजपा की तरफ से इसलिए आती हुई जा रही है क्योंकि यहाँ पर जो है जाहिर सी बात है कि हम देख रहे हैं कि यहाँ पर वोट बैंक में कमी के नज़ारे जो है वो देखने को मिल रहे हैं। बहरहाल अभी चलेंगे और तमाम लोगों से बात करने की कोशिश करेंगे और जानेंगे कि आखिरकार जो है यहाँ पर राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जैसा महिला कार्ड खेलने के बावजूद भी अब भाजपा के लिए महिलाएं ही सबसे बड़े कांटे के रूप में क्यों आ रही है। यहाँ पर ऋतिक हमारे साथ मौजूद है, ऋतिक से सवाल ले लेते हैं। ऋतिक, जिस तरीके से ईरानी का नाम बार बार निकल करके आता है, महिलाओं से जोड़ा जाता है कि वो महिलाओं के हित के लिए काम करेगी, लेकिन ये सिर्फ कुछ परसेंट लोग हैं जो ये बातें कहते हैं। लेकिन जो मैंने सर्वे करवाया था उस सर्वे के हिसाब से पिछहत्तर प्रतिशत महिलाएं जो थी वो ये कह रही थी कि smriti irani की वजह से ही जो है भाजपा का सफाया होगा, क्योंकि महिलाएं जो है ईरानी को देख कर क्या वोट नहीं डालेगी।
देखिए, smriti irani तो वैसे भी अपने बयानों के लिए जानी जाती हैं। smriti irani ने कहाँ से अपना स्टार्ट किया था, कहाँ पहुँच गई हैं। सबसे मेन बात यह है कि आज smriti irani को द्रौपदी मुर्मू से सीखना चाहिए, आज smriti irani को अन्य महिलाओं से सीखना चाहिए, आज smriti irani को ज़मीनी स्तर पर आना चाहिए। smriti irani अपनी किचन की फ़ोटो शेयर करती है, smriti irani अपने बच्चों की फ़ोटो को डालते हुए तरह तरह के कमेंट करती हैं, कंट्रोवर्सी के लिए जानी जाती है smriti irani. तो मुझे लगता है कि आप एक नेता हैं और नेता के तौर पर आपको जनता को देखना चाहिए और जनता को देखने के लिए आपको ज़मीनी स्तर पर आना चाहिए। जो कंट्रोवर्सी वो करती हैं, लगातार जो बयानबाजी करती हैं, वो बिल्कुल निराधार होती है, उसका कुछ अर्थ ही नहीं होता है। तो मुझे लगता है कि smriti irani को पहले ये जान लेना चाहिए कि आखिर राजनेता बनने की पहचान क्या होती है। smriti irani को ये जान लेना चाहिए कि एक राजनेता के काम क्या होते हैं, तभी उनको आगे बढ़ना चाहिए। देखिए, द्रौपदी मुर्मू राष्ट्रपति हैं, राष्ट्रपति होने के बावजूद आप ये देखिए बीजेपी की तरफ से राष्ट्रपति बनाया गया था, इसके साथ साथ वो लगातार आदिवासियों की आवाज़ उठा रही हैं, जो है यहाँ पर आ, आ, आम जनता की बात उठा रही हैं, ज़मीनी स्तर के मुद्दों की बात कर रही हैं, विकास की बात कर रही हैं, महंगाई की बात कर रही हैं। तो कहीं ना कहीं आज राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू से smriti irani को सीखने की ज़रूरत है ताकि वो समझ सकें कि एक राजनेता की पहचान क्या होती है।
एक आखिरी सवाल ऋतिक, क्या ये लगता है कि smriti irani के खिलाफ भाजपा भी कोई कार्रवाई कर सकती है? क्या उन्हें बाहर का रास्ता दिखा सकती है जनता का रुख देखकर?
बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं। आप ये देखिए, अनुराग ठाकुर ने हेट स्पीच दी थी, प्रमोशन हुआ था। आप ये देख लीजिए, देख लीजिए श्रीकांत का नाम आपने सुना होगा, महिला को गालियां दी थी, उसके बाद वो लगातार एमसीडी में रैलियां करता रहा। आप देखिए ना कि बीजेपी में तमाम ऐसे नेता हैं जो कहीं ना कहीं बुरे फंसे हैं, लेकिन इसके बावजूद भी उनका लगातार प्रमोशन होता रहता है। smriti irani तो महिला चेहरा है और smriti irani बीजेपी की बहुत बड़ा चेहरा माना जाती है। तो मुझे नहीं लगता कि भारतीय जनता पार्टी इस पर चुप्पी तोड़ेगी और smriti irani को जो है पार्टी से बाहर करेगी।
ठीक है, धन्यवाद ऋतिक। देखिए, अभी तक smriti irani को लेकर के जो है क्या कार्रवाई होगी भाजपा की तरफ से वो किसी को नहीं पता, लेकिन ये बात बिल्कुल तय है कि smriti irani जिस बड़े चेहरे के रूप में जानी जाती है तो वहां पर जो है ईरानी के चेहरे को हटा करके किसी दूसरे का चेहरा रख पाना वो भाजपा के लिए मुश्किल ज़रूर है। बहरहाल राहुल अब हमारे साथ जुड़ चुके हैं, राहुल से जो है अगला सवाल ले लेते हैं कि यहाँ पर ईरानी को लेकर के, जैसे मैं अभी ऋतिक से भी पूछ रही थी कि क्या उनको हटाया जा सकता है, लेकिन जनता ये जानना चाहती है कि अगर ईरानी को हटा भी दिया जाए तो क्या उसकी जगह पर किसी दूसरी महिला का नाम जो है उनकी जगह पर आ सकता है?
मैंने सुबह एक खबर पढ़ी है smriti irani की, जिसमें राहुल गांधी को चैलेंज उन्होंने दिया है और दरअसल ये चैलेंज इसलिए दिया गया है क्योंकि अमेठी में smriti irani का दबदबा कम है, क्योंकि मैंने अभी खबर पढ़ी थी कि पचास हजार कंबल राहुल गांधी ने अमेठी भेजे और अमेठी में जिस तरीके से गांधी परिवार का दबदबा बढ़ता चला जा रहा है, ऐसे में माना यह जा रहा है कि smriti irani की ये संसदीय सीट जा सकती है। हालांकि उन्होंने राहुल गांधी को चुनौती दे दी है कि अगर लग रहा है कि आप लड़ सकते हैं चुनाव तो आइए। राहुल गांधी ने कहा चैलेंज एक्सेप्टेड। उन्होंने कहा कोई ऐसी बात नहीं है और जनता इस बार देख रही है और बीजेपी ओवर कॉन्फिडेंस में बहुत जी रही है, मुझे ऐसा लग रहा है, क्योंकि आप दिल्ली में भी ओवर कॉन्फिडेंस में थे, आप सौ भी बहुत मुश्किल से लेकर आए, आप मैनपुरी में ओवर कॉन्फिडेंस दिखा रहे थे रघुराज शाक्य को उतार कर, वहाँ पे आपका खेल खत्म हो गया, आप हिमाचल में ओवर कॉन्फिडेंस दिखा रहे थे, वहाँ खेल खत्म हो गया। तो भाजपा जिस तरीके से वो समझ रही थी कि भाई अगर हम ही हम हैं तो हम ही बादशाह हैं, तो वो चीज़ अब खत्म हो रही है, क्योंकि जनता ने अब वो हिंदू मुसलमान और धर्म जाति वाली जो उनकी दुकानें थी वो धीरे धीरे बंद करनी शुरू कर दी। और मुझे ऐसा लग रहा है कि अमेठी ईरानी एक वक्त में हार गई थी, आ, अमेठी से एक वक्त में हार गई थी smriti irani, और मुझे ऐसा लग रहा है कि जो जिस तरह से काम वहां पर वो कर नहीं रही हैं या उनका पकड़ उतने लोगों के बीच में नहीं है, शायद इस बार भी कुछ ऐसा ही वहां पर होता नजर आएगा।
एक आखिरी सवाल राहुल, देश की महिला जो है वो भाजपा के लिए आगामी चुनाव में कितनी बड़ी मुसीबत खड़ी कर सकती है?
देखिए, भाजपा के महिला चेहरा यानी कि ये तो सीध हाँ।
देश देश की जो महिलाएं हैं, महिलाओं का जो वोट बैंक है, वो वोट बैंक भाजपा के लिए कितनी बड़ी मुश्किल खड़ी करेगी?
देखिए, अभी मैं ये कहा नहीं जा सकता कि देश की जो महिलाएं हैं उनका वोट किस तरफ जाएगा या उनका वोट प्रतिशत किस तरफ ज़्यादा रहेगा, या कांग्रेस, समाजवादी पार्टी या आम आदमी पार्टी। लेकिन हाँ, ये ज़्यादा देखा जा रहा है कि बीजेपी का वोट शेयर पहलों के पहले के मुकाबले जो है बहुत बड़े हद तक बढ़ता नजर आया है। और जिस तरीके से समाजवादी की अगर बात करें तो मैनपुरी की जनता ने बहुत सोच समझकर वोट किया, दिल्ली की जनता ने एमसीडी में भाजपा का काम देखकर आम आदमी पार्टी को सपोर्ट किया। इसी तरीके हिमाचल में हमने देखा तो धीरे धीरे जो बदलाव हो रहा है, बदलाव की शुरुआत धीरे धीरे ही होती है। मुझे लग रहा है कि आने वाले वक्त में 2024 में जरूर बीजेपी को बड़ा झटका जो है कांग्रेस या फिर आम आदमी पार्टी दोनों में से एक जरूर पहुंचाएगी।
ठीक है, धन्यवाद राहुल। देखिए, यहाँ पर जाहिर सी बात है कि smriti irani को लेकर के जो मुद्दे उठाए जा रहे हैं उस मुद्दे के खिलाफ भाजपा तो नहीं जाएगी, लेकिन जनता जा सकती है। आप लोग के क्या तर्क है कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। फिलहाल आज के लिए बस इतना ही। देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए SPN9news।